हलो एव्रिवन स्वागत है आप सबका हमारे चैनल आर्थीज लाइश्टाइल गोल्डन ट्राइंगल सीरीज का ये है हमारा अगला व्लोग आज में आपको दिखाने वाली हूँ आगरा के कुछ फेमस फूड आउटलेट्स हमारी आगरा ट्रिप में हमने कहां कहां खाना खाया उसके सारे डीटियल्स इस ब्लोग में मैं आपके साथ शेर करने वाली हूँ आप में से जो भी आगरा का ट्रिप प्लान कर रहे हूं उनके लिए ये इंट्रमेशन काफी यूसफुल हो सकती है अगर आपको आगरा में एक अच्छी जग़ ब्रेट्फिस्ट करना हो वो भी पॉकेट फेंडी स्टाइल में तो आप जा सकते हैं आगरा के बिकानेरवन ये है फतेहबाद रोड में जो ITC मुगल के ठीक सामने है इनके पास ब्रेट्फिस्ट के लिए काफी सारे आप्शन्स हैं विच स्टाट फॉर्म जस्ट रुपीज फॉक्ट्टी ब्रेट्फिस्ट के लिए हमने यहाँ ओडर किये आलू के परांठे, पनीर के परांठे, चाय और ग्रिल सैंबिच यहाँ का खाना तो टेस्टी था ही, साथ में यह जगा बहुत ही साफसुत्वी थी ब्रेट्फिस्ट के लिए I would surely recommend बिकानेरवाला ब्रेट्फिस्ट करने के बाद हम लोग चल पड़े फतेपूर सीक्री यहाँ से वापसी में हमने लंच किया थाली वाला रेस्टरॉन यह रेस्टरॉन है पतेहबाद रोड ताजगंजबी यह एक एर कंडिशन फैमिली रेस्टरॉन है यहाँ पर हमने ओडर किया नूडल्स चिली पोटेटू एक्सेक्टर और यहाँ की स्पेशल थाली होटेल में रिलाक्स करने के बाद हम चले डिनर के लिए डिनर के लिए हम पहुंचे आगरा के सदर बजार में यह जगह अपने फूड आउटलेट्स के लिए काफी पेमस ह यहाँ पर लाइन से बहुत सारी फूड आउटलेट्स हैं पर हमने चूज किया मामा फ्रैंकी मामा फ्रैंकी फेमस है अपने रोल्स, कबाब्स और तंदूरी आईटेम्स के लिए यहाँ का सबसे मशूर आईटेम है बॉनलेस चिकन फ्रै यह खाने में थोड़ा खटा मीठा है पर बहुती शांदार और अलग है यहाँ आए तो इस आईटेम को ज़रूर फ्रै करें फैमिलीज के लिए यहाँ पर एक सिटिंग डाइनर बना हुआ है आप तसल्ली से बैठ कर यहाँ अपना फूड एंजॉआई कर सकते हैं आज के लिए तो वी आप फूल बट टुमोरो वील कम बाक अगें टू सदर बजार तो ट्राइट इस फेमस चाट गली अगले दिन डिनर के लिए हमारा प्रोग्राम नई चौक जाने का था पर हमने एक लोकल ओटो हाइर किया था जिसके ड्राइवर थे मिस्टर नासी उनके रेकमेंडेशन पर हम गए एक दूसरी जगा पर इस जगा का नाम था अलीम्स ये है शहीतनागर तिराहा भगत चिंग मार्क पर अलीम्स पर हमने ओडर की चिकन बिर्यानी, सीक कबाब, मलाई तिकका, तंदूरी चिकन, चिकन चंगेजी यहां का खाना बहुत ही शांदार और लाजवाब था एस्पेशली यहां के तंदूरी आइटेम्स विच विच वे सोक्ट इन बटर यहां का खाना टेस्टी ही नहीं, पॉकिट फ्रेंडली भी है इतने सारे आइटेम्स के हमने एप्रॉक्सिमेटली साड़े पांसो छे सो रुपे का बिल दिया अगर आप आगरा आए और नॉन वेजिटेरियन खाने के शौकीन हो तो अलीम्स पर एक बार ज़रूर आईएगा मेरी रेकमेंडेशन इसके लिए 10 on 10 है नॉन वेज खाने के शौकीन लोगों के लिए नाई चौक आगरा की एक बहुत ही फेमस जगर यहाँ लाइन से दुकाने लगी हैं और एक से बढ़कर एक शानदार नॉन वेजिटेरियन डिशिज यहाँ खाने के मिलती है यह है आगरा की सबसे फेमस चाट कली यह है सदर बजार में सदर बजार का नाम सुनकर आप इसको दिल्ली के सदर बजार से कंपेर ना करें यह एक काफी छोटी मार्केट है पर हाँ यहाँ की चाट गली बहुती ज़ादा फेमस है यहाँ पर आपको चाट की इन्नियूमेरेबल वराइटी मिलेगी यह मार्केट खुलती है शाम के चार बजे और रात के साड़े ग्यारा बारा बजे तक चलती है अगर आप स्ट्रीट फूड के शौकीन हो तो आगरा आकर चाट गली एक बार ज़रूर विजिट करें गुलगप पे टिक्की के अलावा भी आगरा की तोकरी चाट काफी फेमस है लोड़ेड विट स्पाइसेज चटनी दगी सौर पेका यह मिलता है लेकिन इस वर्थ अ ट्रॉए इस दुकान पे मिल रहा है टिक्की विद ग्रीवी तरदार जी की यहां दो दुकाने हैं पहली दुकान पे मिल रहा था पनी टिक्का मश्रूम टिक्का एक्सेक्टर और दे सेकंड शाप वोस सर्विंग पास्ता यह है वाइट सॉस पास्ता लोड़ेड विद बटर चीज एक्सेक्टर आइमस्स से यहां का पास्ता बहुत ही शांदार था रेगुलर कुल्फी यहां सिर्फ साथ रुपे की है लेकिन आप यहां से कुल्फी कॉम्बोज भी ट्राई कर सकते हैं लोड़ेड विद आइस क्रीम, नाट्स, मलाई वगेरा इनके पास इसके बहुत सारे आगरा को गुडबाय कहने से पहले लास्ट थिंग वी हड तो वस तो बाई पेठा आगरा आए पेठा और डालमोट नहीं खरीदा तो क्या किया इसके लिए हम गए पंची पेठा के आउटलेट पर हमने यहां से खरीदा आईस क्रीम पेठा अंगूरी पेठा केसरी पेठा और कुछ पैकेट डालमोट के इन सारे पेठों में मुझे जो सबसे ज्यादा टेस्टी लगा वो था पान पेठा आप भी इसको एक बार जरूर ठ्वाई करें अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब तो आज चैनल फोर मोर सच कंटेंट अगले वीडियो में फिर मुलाकात हो की जैपूर के फेमस फूड आउटलेट के साथ लूड़ क्स्क्राइब झाला जिक्यास्न।